वक्तो विदुर जी ने अपनी लित्ती में लिखा है कि जिस सभा में हमारा अपमान हो रहा हो या किशी वैशनव का अपमान हो रहा हो, किशी भक्त का अपमान हो रहा हो तुरंट उस सभा को छोड़ कर चला जाना चीए रामायन में भी वर्नन है कि भागवत में भी वर्नन है जब दक्ष प्रजाबति ने सीव जी का अपमान किया वैश्णव आनामेथा सम्भू भुलनात का अपमान किया उस समय सती ने एलान किया था कि अधी बस चले अधी ताकत हो तो एक वैशनों एक भक्त का अपमान करने वाले की जी हुआ खीच लेनी चीए और अधी नहीं कर सको तो उस अस्थान को तुरंद छोड़ कर चले जाना चीए और उन्हें तो उस अस्थान पर रहेंगे ऐसे बातने सुनेंगे तो हमारा भी पतन होगा विदोर जी ने देखा कि बाप तो अंधा है ही लेकिन पुत्र भी अंधा है बाप आखों से भी अंधा है और बुद्धी से भी अंधा है ऐसे में राज ऐसे राज्य में रहकर हमारा भलानी मुस्त तुरंद माराज विदोर को हस्थिनापूर के त्याग परंतु वक्तों विदोर जी ने हस्थिनापूर को क्या त्यागा त्यागा विदोर जी जैसे ही हस्थिनापूर को त्याग कर गई हस्थिनापूर में रहने के भाग्वी को लेकर चले गा है जिस दिन से माराज विदूर जी ने उस हस्तिनापूर को छोड़ा है उस दिन से हस्तिनापूर की उल्टी गुरूती शुरूती सभी कोर्वों का मरने की तीथी पक्की हो और जिस समय किसी विष्णव किसी सभा में हो भले वहाँ पाप हो रहा हो फिर भी उस सभा का अपमान नहीं हो सकता रावन कभी नहीं मरता रावन नहीं मरता अधी उसने विभीष्ण को लात मारके नहीं निकाला जिस दिन से रावन ने विभीष्ण को लात मारा उस दिन से उसकी जिंदगी की उल्टी गिंती सुरूती राजा रहुगंड ने जड़भर जिसे कहा था कि मैं इस संसार में सीव जी के त्रिशूर से ने डरता यम्राज के दंड से ने डरता सुरी के अगनी से किसी से ने डरता हूँ इस दिनिया में अधी में किसी से डरता हूँ तो वह वैशनव अपराद से वैश्चनुव का अपमान से में डरता हूं और वास्तों में अधि कोई वैश्चनुव का आपमान करता है तो उसका पतन निश्यत उसल्ब वैश्चनुवों का प्राहपन का गायक आप माने करने चींसे उद्धुर जी वहाँ से निकले हैं तिर थाटन करते हुए विद्धुजी अन्य एक अस्थान पर पर्मन करते बिंदावन पोची बिंदावन में उद्धुजी का चमांके जी विद्धुजी का मिलन उद्धुजी से हुआ उद्वजी ने कहा कि महराज जब भगवान जा रहे थी इस दराधाम को छोड़ कर आपको याद कर रहे थे विदुर जी ने सुना कि मुझे भगवान याद कर रहे थे यह सुनकर महराज विदुर के आँखों से आँसों की धारा बैद रहे थे उद्धवजी ने कहा कि महराज और उन्हें मुझे और मेत्रे मुनी को भागवत का ज्यान दिया है और भागवत का ज्यान देने के बाद मेत्रे मुनी को कहा था कि है मेत्रे जी जब मेरे प्रियफर्ट उद्धवजी चमा कि जब विदूर जी जब आए तब आप उसे इस भागवत को सुना देज़े जिससे उन्हें मेरी प्राप्ति हो जाए कि मेरा विरा मैसूस नहीं हो विदुर जी में चल गए भागवत सुनने के लिए अध्यपी विदुर जी विरिंदावन में थे परंतो उनके मन में भागवत सुनने की इच्छावी उद्रव जी से पूछा कि उद्रव जी मैत्रे मुनी कहां में लेगा मैत्रे मुनी हरिद्वार में थे विदुर जी हरिद्वार के लिए निकल गए सोचिए कि मैं भागवत को सुनने के लिए विदुर जी ब्रिंदावन को छोड़कर हद्वार जा रहे हैं हम जादा कुछ नहीं कर सकते बस क्या करना है हमें ये नस्दीक में जो घर है उस घर को त्याग कर हमें यहां प्यास आना है भागवत सुनने के लिए इसी भागवत को सुनने के लिए विदुर्जी ब्रिंदावन से हरिद्वार गए परीचित माराज हस्तिनापुर दिल्ली से हरिद्वार गए हमें क्या करना है हमें वहां से चल कर बस इस कथा पंडाल में आना है और यहां पर कथा शोल करना है लेकिन लोग इतने आलसी हो पेले निकल जाते हैं तो मराज विदुर्जी भगवान की परमभक्ते और समझो धर्मराज यमराज के ही आवतार है मैत्रे रुषी परासर रुषी के शिश्य है क्रिश्न के किर्पाप पातर है स्रोता और वक्ता दोनों उच्छ स्रेनी परिस्थित है कथा सुना रहे हैं कहां कहां कथा चल रही है दोसरे दिन मैंने बताया नेमी सारनी में सुत गुष्वामी 88,000 रिसी मुनियों को कथा सुना रहे हैं फिर सुगदेव जी गुष्वामी माराज परिचित माराज को हरिद्वार में कथा सुना रहे हैं और आज मैत्रीमुनी विदूर जी को हरिद्वार में भागवत कथा सुना ये भागवत के स्रेष्ट वक्ता और सुनता बेठें हुए हैं भागपत प्रकृच का है विदुर जी ने कहते हैं कि मैं तरह मुई आप मुझे बताईए कि भगवान इस जगत का निर्मान जब किये भगवान ने अपनी दिरिश्टी अपने आँखों के इसारे से बहिरंगा सकती माया को जब प्रकट किया और माया के तीन गुन सत्त और अजस्व तमस को भगवान ने प्रकट किया प्रकट हुए और इन गुनों के द्वारा ये बहुतिक प्रकृति का निर्मान हुआ इन गुनों के द्वारा इन बहुतिक प्रकृति का निर्मान हुआ भगवान स्री कृष्ट ने विष्टू ने इस संसार का निर्मान तो कर दिया परंतु इसका निर्मान करने के बाल प्रजा की उत्पत्ती कैसे हुई प्रजा की उत्पत्ती कैसे हुई इस स्रिष्टी का संचार कैसे हुआ ये स्रिष्टी कैसे चले लगी इस तत्व का वर्नन भागमत में हुआ है पर्थम सर्ग सर्ग का अर्थात होता है ब्रगवान के द्वारा बनाई गई स्रिष्टी जिसका वर्नन दूसरे इसकंड़ है दूसरा तत्व ब्रह्माजी के द्वारा बनाई गई स्रिष्टी जिसका वर्नन तीसरे एवं चौथे इसकंड़ में तीसरा है स्थान इस ब्रमान में कौन सा स्थान किस जगत पे है कौन से जीव रहते हैं किस किस स्थान पर कौन से जीव रहते हैं और वे क्या करते हैं इसका वर्नन पांचवे स्कंद में भागवत के दूसरे स्कंद में सर्ग का वर्नन तीसरे और चोथे में विसर्ग का वर्न और छटा है पोशन है श्रीमत भागवत के छटे सकन्द में पोशन तत्व का वरन हुआ है इसे सुनकर आदमी अपने आत्मा का पोशन करता है दिन में दो बार तीन बार चार बार हम भोशन करके अपने सरीर का तो पोशन कर लेते हैं लेकिन आत्मा का भोशन कैसे किया जा सकत स्रीमत भागवद के साथवे एसकंद में उती तत्व के अंतरगर्त इस संसार में कौन जीव कैसे कैसे कर्म करता है और सभी जीव को अपने अपने कर्म का फल मिलता है इस तत्व का वर्लन बागवत के सित्वे स्कंद में परलाद महाराज की कता इस तत्व के अंदर आता है आठ्वा भागवत के आठ्वे स्कंद में मनवंतर कता का वर्नन हुआ है जहां पर गजेंदर शमुद्र मंथन भागवान वामन और मत्से अवतार की कता तृस्थानम त्थानम त्थाथ हिरन्य कश्पू राजशी वक्रीण शेख और मनवन्तर की कथा से गजेंद्र शमुद्र मंधन भगवान भगवान वामंद और्वाधिंड नर्क लोग कौ वर दित्रण के अंदर अजामिल कंथा वर में इश पूग्रह इशानूग्रह इशा अनूग्रह हमारे इतिहास में शौमवन्स और सूरी वन्स में अनेक राजा होई उन राजाओं के उपर भगवान की किस प्रकार से किरपवी इन तत्व का वर्लन इस प्रकार दस तत्व का वर्लन भागवत में किया गया है तो नारायन जो कारण समुद्र में विहार करते हैं, कारण समुद्र में शैन करते हैं, और कारण समुद्र में शैन करने की कारण भगवान का नाम हुआ कारणोदक शाई विश्नु है, और कारण समुद्र में शैन करने वाले भगवान विश्नु सांथ छोड़ते हैं, तो उनके स कि भगवान विश्रू की सास करोड़ों करोड़ों ब्रमान्द को प्रकट करता है तो ये भगवान कैसे होंगे बिवु है वक्तों विशाल है और सास्त्रों में चेतने माप्रू ने तो कह दिया कि भगवान अचिंत है भगवान ऐसे हैं कि हमारी चिंतन में भी नहीं आ सकते तो भगवान कितने बड़े हैं तो भगवान अचिंत उनकी चिंता भी नहीं कर सकते अचिंत भेदा भेद फिर भी सरधा हो, प्रेम और भक्ति हो उष्वास है तो आप एक अंदाजा लगा सकते आई ये भगवान कितने महान हैं, कितने बड़े हैं एक जलक में आप को दो भगवान को दी पहचानना हो परन तो भगवान कोम पहचानेंगे किसे बगवान तु देवगर में रहते नहीं विलासी टाउन में रहते जरफ लोकल के रहते क्या नहीं रहते फिर बगवान कैसे पैचा नहीं है तो कहते बगवान और हमारे बीच जो संबंद करता है वो काल है काल मतलब समय टाइम है और समय की गणना कैसे की जाती है सेकेंड से तो आईए मैं गणना कर गया आपको बताता हूं कि भगवान कैसे है कि जब इस पृती पर साथ सेगेंड बीचता है तब एक मिनट बोती है ऐसे साथ मिनट बीचती है तब एक घंटा समातो हूं कि और ऐसे जब बारा घंटे होते हैं और बारा घंटे की राध जब बीचती है तो एक दिन समातो हूं कि और जब ऐसे तीस दिन बीचता है तो ए एक महिना ऐसे बारा महिने बीचते हैं तो एक साल तिमसो पैसे दिन का एक साल तो ऐसे चार लाख 32,000 वर्स जब बीचते हैं तब इस कल यूग की आउधी समात होती इस कल यूग की आउधी कितना है फोर लाख 32,000 यर्स ओके और अभी कल यूग का कुछ पांच हजार पांच हजार वाँ साल सम्तिंग कुछ चल रहा है और ऐसे जब आठ लाख 64,000 साल बीचते हैं तब द्वापर यूग की आउधी समात होती इस प्रकार बार लाख 96,000 वर्स का त्रिता यूग और 17,28,000 का सत्यूग और जब हम ये चारो यूग सत्यूग थोड़ा ध्यान से सुनिए बड़ा इंपॉर्टन टॉपिक है जब हम ये चारो यूग सत्यूग त्रेता द्वापर और कल यूग की आउधी समात हो जाती है तब बनता है एक चतुर यूग जब ये चारो यूग खत्म हो जाते हैं तब एक चतुर यूग बनता है अधी हम इन चारो यूगों को मिला देवे तब 43,20,000 वर्ष का एक चतुर यूग होता है और जब ऐसे 11 चतुर यूग होते हैं तो एक मनवंतर की आउधी समात होती है और हर एक मनवंतर में ये जो देवी देवता है वो बदल जाते हैं इंदर बदल जाता है बगवान जिसे साचन के लिए इंदर बनाया हो ओ इंदर बनता है सारी देवी देवता बदल जाते है इंदर मनो वित्याती बदल जाते है और आगे सुनिये जब 14 मनवंतर ऐसे बितते हैं मने एक 1000 चतुर यूग जब बितते है तब ब्रह्माजी का 12 घंटा समात होता है ब्रमाजी का 12 घंटा और उतना ही बड़ा ब्रमाजी का राथ 12 घंटा बने 10,000 चत्रयोग और तो ब्रमाजी का 24 घंटा कितने दिर का हुआ 2000 चत्रयोग का कल्कुलेशन के हिसाब से देखा जाहे मैं एक दिन लाप्टॉप पर कर रहा था calculation की ब्रह्माजी का दिन कितना बड़ा है तो जब इस प्रिथी पर 8 अरब और 64 करोड़ वर्स बीचते हैं तब ब्रह्माजी का 24 घंटा समाब्त होता है यह मैं calculation करके इस पर निकाला हूँ आप देख सकते एक्सल स्रीट है पूरा यह ब्रह्म लोग का समय और ऐसे ब्रह्माजी 100 साल तक जिते है तो आप विचार कि यह ब्रह्माजी की आयो इतनी लंबी है और यह ब्रह्माजी के जब 100 साल समाब्त होते है तब भगवान विष्णू की एक सांस की आओधी समाब्त होती है भगवान विष्णू किये तो प्रह्माजी के 100 साल समामत हो गए और हमारे 8 अरब 54 करोड सालक समामत फिर भी कोई मुर्क लोग कहते है शिवो हम ब्रह्माश्मी मैं भगवान हूँ कितने मुर्क लोग है ब्रह्माण के सामने क्या तुलना इंकी भगवान के सामने क्या तुलना अरे भगवान छोड़ो देवी देवता और ब्रह्मा के सामने इनकी क्या तुलना यह हम ब्रह्मास्मी हम इस्वर क्या इस्वर का इस्वर और का यह संसार का तुछ व्यक्ति आत्मा आत्मा है वक्तो और प्रमात्मा प्रमात्मा है आत्मा अनू है और प्रमात्मा हनू है आत्मा प्रतंत्र है और प्रमात्मा स्वतंत्र है आत्मा को अनेक बंदन लगते हैं प्रमात्मा को कोई बंदन ले लगता आत्मा और प्रमात्मा में अनेक अंतर है कोई थड़ क्लास का मुर्खी होगा जो आत्मा और प्रमात्मा को येक पताता होगा देखे ये बात सच है कि प्रमात्मा का अनसी ही आत्मा है वही गुण है पर जो गुण प्रमात्मा में है वही गुण आत्मा में है लेकिन अंतर है अंतर को समझना होगा जैसे समुद्र को, समुद्र के सारे जल में जो स्वाद है, जो गुण है, वही गुण उसके एक बुंद जल में भी है, एक लोटे जल में भी उतना ही गुण है, वही खारा पड़, लेकिन क्या समुद्र की तूल ना उससे निकाली वी एक लोटे के पानी में हम कर सकते हैं कि कि यह समुद्र है, एक लोटा में पानी रख लिया, एक मगमें, बोलते हैं यह समुद्र है, क्यों भई, बोल यह समुद्र का अंस है, इसलिए यह समुद्र है, ऐसा हम बोल सकते हैं, नहीं बोल सकते हैं, क्यों कि अंतर है, अंतर क्या है, रिस्थान का अंतर है, साइज का अं बना सकते, उस लोटे से आप समुद्र बना सकते हैं, नहीं बना सकते, लेकिन उस समुद्र से एक लोटे का जल जरूर बन सकता है, समुद्र में बड़े बड़े नाव जल्यान तेरते हैं, उस लोटे में नहीं तेरते हैं, यही अंदर है, आत्मा में और परमात्मा में, परम आत्मा समुद्र है और आत्मा एक बुंद जल है आत्मा कभी प्रमात्मा नहीं बन सकता लेकिन श्रीला प्रहुपात कहते हैं कि आत्मा कभी प्रमात्मा नहीं बन सकता परंतु अद्धी वह कृष्ण का नाम ले कृष्ण की कथा सुने बजन भक्ती करे तो वह महात्मा जरू बन सकता है तो बग्तो भगवान जब एक सांस लेते हैं तो एक सो साल ब्रह्मा जी के समाप्त होते हैं और अब सोची जब भगवान की एक सांस के सामने ब्रह्मा जी का एक सो साल तो हमारी मतलब कुछ चीटी वीटी भी इम लोग नहीं होंगे उनके सामने और जब ऐसे भगवान कारणवदक शाहि विष्णू सांस छोड़ते तो उनके रौ मुकूप से करोणों करोणों ब्रह्मान्द प्रकट होता है उनके रौ मुकूप से करोणों करोणों ब्रह्मान्द प्रकट होता है और उस प्रतेक ब्रम्हांड में एक-एक विष्णु प्रकट होता है जब भगवान श्रीकार्णोदक साही विष्णु सांस छोड़ते हैं तो उनकी प्रतेक रॉम कूपसी एक-एक ब्रम्हांड प्रकट होता है और उस ब्रह्मांड में एक एक विश्णु परकट होता है जिन का नाम है गरवदक्षाई विश्णु और गरवदक्षाई विश्णु से के नाभी से एक कमल दिब्वे कमल परकट होता है और उस कमल की दंडी में 14 लोग होते हैं सबसे उपर का जो लोग है उसका नाम है ब्रम लोग और सबसे बीच में सातवा लोग है प्रित्वी प्रित्वी के नीचे अतल वितल सूतल तलातल रसातल पताल और महाता प्रित्वी के उपर जन लोग मर लोग तप लोग सिद लोग ब्रम लोग पित्र लोग स्वर्प लोग एसे कुल मिलाकर चोदर लोग और ये चोदर लोग उस कमल की डंडी में फिट किये जाते हैं फिट रहते हों भगवान के नाभी से जब कमल उत्पन होता है तब इस दुनिया का प्रथम जीव हिरन्यकर्व प्रकट होता है क्योंकि हिरन्यमई कमल से वो प्रकट होता है इसलिए उनका नाम हुआ हिरन में करो और जब वे एक सो साल तक तपश्या करते हैं तब भगवान विश्नु प्रकट होते हैं और ब्रह्मा जी समा किजिए भगवान विश्नु उन्हें पूरे वेद और सास्तर का ज्यान प्रदान करते हैं और जब वो पूरे वेद और सास्तर का ज्यान प्राब्द कर लेते हैं तब उनका नाम होता है ब्रह्मा तो इस प्रकार ब्रह्माजी प्रकट हुए जब भगवान विश्नु प्रकट हुए और क्योंकि वेद भगवान के सांस से प्रकट हुए वे ब्रह्म से अभिन होने के कारण वेद को भी ब्रह्मा का आ जाता है सब्द ब्रह्म जब भगवान ने हिरन्य गर्व को वेदों का ध्यान दिया तो विरन्य गर्व सारे वेदों का ज्यान गरन करने के बाद उनका नाम ब्रह्मा हुआ ब्रह्मा को वेदों का ध्यान गरा के और भगवान ने आज्या दिया कि जो मैंने आपको ज्यान दिया है उस ज्यान के अनुसार से आप श्रिष्टी का उत्पत्ति प्रारम करो इतना कहकर भगवान विश्णु प्रकट हुए और प्रम्हाजी ने प्रजा की उत्पत्ति करना प्रादा हुए ऐसा सास्त्र में लिखा है सरप्रतम प्रम्हाजी ने चार मुनियों को जन्म दिया चार मुनियों को प्रकट किया कि निको शनक, शनन्दन, सनातन और सनतकुमार ये चार मुनि बगवान ब्रमाजी के द्वारा प्रतम प्रकट और भक्तों ब्रमाजी ने आदेश दिया कि तुम प्रजा की उत्पति करो परन्तु बगवान क्रिश्न में अनुरुत होने के कारण ये चार मुनियों ने साधी कर अने से मना कर दि और आजीवन ब्रमचरिव रद्र का पालन करके आज भी ये बगवान का उखदेश देदे रहते हैं और जब उनके पुत्रों ने ये बात नहीं मानी तो उन्हें कुरोध हाया ब्रमाजी को कुरोध हाया जब अन्होंने कहा कि आप साधी करो और इन्होंने मना कर दिया तो उन्हें क्रोध आया और जब ऑपने क्रोध को दबाने का प्रयास की उन् isol की भृकुटी सिकुड गई उनकी भृहएं सिकुड गई और उनसे भृकुटी से एक रोता हुआ नील रोहिद रंग का बालक पर कटपा और जन के पस्षाथी उन्होंने बयंकर गर्जना की तो प्रमाजी ने अपने कान पर हाथ रख लिये तो प्रमाजी ने अपने म्रदवानी से निवे दिन्व करते हुए इस्तुति करते हुए का कि हे देवताओं के देवता हे प्रधान हे महादेव हे वेष्टवालाम यथासंभू देवों के देव महादेव हे रोद्र हे शिव हे भोलेनात हे काल हे महादेव भगवान की आज्या है कि अब आप प्रजा की उठपत्ति कर बसे और शिवजी अपने ही समान स्वरूप बल्त था उग्रस वभावाले संतान उठपत्ति करने लगे और वे दीरे दीरे संपुर्ण ब्रह्मान को निकलने लगे और दीरे दीरे बड़े होके ब्रह्माजी का गलाद आने लगे ब्रह्माजी ने देखा कि ये कैसी स्रिष्टी इसने कर ली वो भैवीत हो गए बोले हे देव स्रिष्ट भूले नात आप ऐसी स्रिष्टी करना बंद करो आप तप में जाओ बगवान का ऐसे आदेश है कि आप तप में जाओ और समय आते पर आप बीच-बीच में प्रलाए करते रहे भूले नात तपश्या में गए तप करने लगे तपश्या प्रमाजी ने अपने सरीर से दस पुत्र को जम दिया नारत नारत मस्तिक से उत्पन हुआ स्वांस से वसिष्टे कान से पुलश्य मुक्ष्य अंगीरा आंक्ष्य अत्री मन से मरीची नाभी से पुलः हांच से करतू तवचा से भ्रगू और अंगुखे से अच्छ दप्श को प्रकट किया इस प्रकार ब्रमाजी ने बिना किसी का सहारा लिये हुई दस्पुत्रों को प्रकट किया अब ब्रमाजी के मन में सोचने लेगी कि मैंने सरवत्रों फेले रहने पर भी जनसंक्या अभी भी प्रयाब्त नहीं है जब ये इस प्रकार विचार कर रहे थे तब उनके सरीर से दो अन्य रूप में उत्पन हुआ और इस सरिष्टी में मनुष्टी की उत्पत्ती करने के लिए ब्रमाजी से दो अन्य रूप अपने दाएं यंग से स्वेंबू मनु को उत्पन किये और बाएं यंग से सत्रूपा को प्रकट के ब्रमाजी ने अपनी सरीर से एक पुत्र और एक कन्या को प्रकट के जिसका नाम था मनुशत्रूपा स्वेंभू मनुश इनका जन्म हुआ इसलिए स्वेंभू मनुश इनका नाम हुआ तो इस प्रकार ब्रमाजी से मनुष्य की उत्पत्ति प्रारम हुई ब्रमाजी ने ने आग्यां दी कि है मनुष अत्रूपा तुम पृत्थी पर जाओ और पृत्थी पर जाकर मनुष्य की मेथूनी सृष्टी प्रारम करो तुम अपने पत्नी के गर्व से अपने ही समान योगी संतान था मनु और शत्रूपा अपने पिता का आदेश से नीचे उतरे और उतर करके देखा तो इस ब्रमान्ड के सभी लोग अपने अपने स्थान पर थे लेकिन पृत्वी जो थी अपने इस्थान पर नहीं थी ये पूरी पृत्वी को ही कोई लेकर छिपा दिया था करी मनुमाराज और सत्रूपा वापस गए ब्रह्म लोक में अपने पिता के पास गए और करने लगे कि पिताजी आपकी आग्यां से हम पृत्वी पर दो गए लेकिन पृत्वी पर अपने इस्थान पर नहीं है अग्तो बात यह थी कि दिती के दो पुत्व हुए दोन अशूर थे बड़े का नाम था हिरन्याक्ष और दूसरे का नाम था हिरन्याक्ष इरन्याक्ष ने सोचा आगे चलकर देवताओं के साथ युद्ध करना है और देवताओं की सक्ती बढ़ती है किस से यग्य करने से देवताओं का भोजन यग्य से होता है यग्य को देवताओं की जीवा का गया है तो देवताओं की सक्ति बढ़ती है यग्य से और यग्य करने वाले मनुष्ट इस पृत्वी पर आएंगे तो बहुत सारे यग्य करेंगे मनुष्ट लोग इस पृत्वी पर आकर इससे पहले यग्य करें इसके पहले में प्रित्वी को ही गायब कर दोंगा चुपाते हो इस प्रित्वी को ही उसने चुपा दिया बोले ना रहेगी बांस ना बजेगी बांस रुखा प्रित्वी नहीं रहेगी तो मनुष्य का उत्पादन नहीं होगा और उत्पादन नहीं होगा तो यग्य नहीं ह तो देवताओं की सक्ति नहीं बढ़ेगी तो हम उसे आसानी से हरा देंगे इसलिए हिरन्याक्ष ने पृत्वी को रसातल में लेकि चिपा दी असूर था असूर की मतिया ऐसे उठी और दुसरी और मनु और शुत्रूपा ब्रमाजी के पास गए कहने लेगे पिता जी आपकी आज्या से हम प्षिपर गए पर अंटु पृत्वी वहां पर नहीं थी ब्रमाजी के मन में चिंता हुई वगत तो इस संसार में चिंता सबको होती है लेकिन जो अभठत होते हैं जिनता उने होती हो तो दुखी होते है और जो भक्त होते हैं, उनको जब चिंता होती है, तो वो क्या करते हैं, वो कुछ विशेश नहीं करते हैं, वो चिंता के आगे ना लगा देते हैं, क्या लगा देते हैं, ना, मने चिंतन करने लगते हैं वो भगवाल की, तो ये बहुत चिंता जी है, चिंता जो है ना, बहु चिता दोनों में बहुत फर्क नहीं है बोले चिंता और चिता में कितना फर्क है बोले अनुसकार मातर का फर्क है और कोई चीज़ का इसमें फर्क नहीं है बोले काम बोले काम भी दोनों एक ही करती है काम क्या करती है दोनों काम भी एक ही करती है दोनों का काम क्या है जलाने का जलाती है चिता जो है मरने के बाद जलाती है और चिंता जो है मरने से पहले जलाती है और बत्तों सब के जीमन में यह चिंता है प्रमाजी ने चिंता, प्रमाजी को चिंतावी, वे प्रित्वी को कौन लेकर चलागी है अब मैं क्या करूँगा, जैसे ही प्रमाजी को चिंतावी, ब्रमाजी भगवान सरी कृष्ण का चिंतन करने लगे ब्रमाजी भगवान को प्रात्ना करने लगे, और जब ब्रमाजी ने भगवान को प्रात्ना करने लगे और जब ब्रमाजी ने भगवान का चिंतन किया, तो भगवान का एक दिब्वी अवतार हुआ तो आएए हम भी ब्रमाजी के साथ भगवान का चिंतन करें और भगवान के उस दिब्य अवतार को अज़ हम इस सहर इस स्थान पर प्रकट करा रहे बगतों ब्रमाजी ने ब्रहद नारद्य पुरान में महा पुरान पुर्ण महा मंतर शे भगवान को सित्य के आएए हम भी महा मंतर से भगवान को सित्य करें Azim आएए और भी महा मंतर स Allah आएए आके स्थान को सित्य करें कृष्णा हरे एक शना कृष्णा कृष्णा हरे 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 राम और राम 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 हरे हरे सब लोग छिंतन किजिए ब्रमा जी के साथ सब लोग ब्रमा जी के साम लोग लोग पनी हर लोग जिए गानरई ब्रमा जी का साथ श्रीज श्रीज श्रीजू हॉआ है। Rama, Rama, Hare Competition Hare Krishna, Hare Krishna Krishna, Krishna, Hare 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 Rama, Hare disclaimer राम राम आरे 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 पिसन करें करें रोड़ا किसन करें करें हरे ओर मोर्य वार पारे ारे प्रमुटू थो अधैक्षिन panels ूरे कृष्णा। ुरु क훈ि निएеро अधैक्ष्णा। ुरु क्षुक्ष्णे कृष्णा। अजय करश्ना हरे करुष्ण लुट्ट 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 कर दो लुग एफो नगवश्न हो डिश्न कुष्टाब्स नहाइब यजर राम घडराम मराम है ये इसे नगवश्न कि नाही जाओ अजा मिलेष्न अजाइब आप टिसा है श्षुप्रकार प्रम्मा समेत सभी मी देवता भगवान का स्मरन करने आरे खुश्णा स्फुवन्य लगारे खुश्णा कुश्णाा इसन ओर फिर टोट करम अऊ-फ। माइक वाले आएंगे साउंड वाले Hare Krishna Hare Krishna Hare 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 आपर आपर इस तंसार में जब जब हत भगवान को पुकारते हैं तब तब भगवान आउंतार भारन करके अपने भक्ति की रख्षा करने के लिए इस प्रिटीब प्रकट हो जाते है ब्रमाजी ने चिंतन किया जैसे ही ब्रमाजी ने भगवान का चिंतन किया तुरंट ब्रमाजी को छीक आई और छीक आने से ब्रमाजी को एक अंगुष्ट सितना चैप्रक दीरे भीरे बड़ा होने लगा तिया दीरे उसvaluation ने बहुत विशाल से उ्धारं कर लिए हथी का समान उचिरद्र दीरे दीरे विशाल हून हुआ । दीरे-दीरे परवत ज no बन गया औरमा समयत सभी द्रभी डेउता समझ रहे कि आग सधा संबाद भगवान वरां अवतार धारं कर लिए रह需要 हैं अ doe मुझा थैडिस्ट शोड़ी टुट आबीश नही uppen। है नुट इदिस्ट इस नहीं दसें कि और भी ठीओ C1 2 क देड़ी तुट इसन Dorothy कशना हगे द preparation हरे राम हरे राम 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 हरे Harai Krishna, Harai Krishna Krishna, Krishna, Harai, Harai Harai Rama, Harai Rama Ram, Ram, Harai Harai हारे किष्रीन hearee किष्रीन किष्राइ एिस्लाई हरे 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 राम हरे राम रम राम ठरीक्ष्णा तारर कम थै ए पक्ष्राइ हरे ब्रह्मा जी के नाक से भगवान वारा प्रकट हो गए हने को तिपी मंत्रों उद्रा ब्रह्मा समेट समस्त देवी देवता भगवान वारा की सुठी करने लगे और उस समय भगवान वारा गरजना करने लगे भगवान वारा की गरजना से तीनों लोग कापने लगा और उस समय भगवान वारा जैसे ही अपनी पूछ पकड़कर के आकास में उंचले भगवान वारा के गरदन के बालों से आकास के बाद तित्र बित्र हो गए भगवान वरा का सरीर कठोड चमडी के बाल करक सभेग दात आंखों से करोरो करोरो सुर के समान प्रकास पंज निकम अच्छ भई पडवत के समान भगवान वरा का दिब शरी और उस समय भगवान वरा अपनी पत्नी वशुंदरा देवी प्रित्री का उस समय भगवान वरा अपनी पत्नी वशुंदरा के एधार के लिए उस प्रित्री के ब्रक्षा के लिए जैसे ही समुद्र में कुद्र सम्द्र दोन О्भागों में बट गया समधर आकास में उचल गया और उस समय भगवानवरा इस रसाकल में चले गए जाकर सरभ परतम भगवानवरा ने अपनी तद्री बसंदरा का उधार किया और वित्वी को अपने स्थान पर लागे लिट दिया हिरन्याख्ज को पदा चलते ही हिरन्यास में अपने हाथ में गड़ा लेकर बगवान वरा के साथ युद्धी करने के लिए चल पड़ेगी और आज बगवान और हिरन्यास के लिए घमासान युद्धु छिड़ा है दोनों एक दुसरे के पर तूट पड़े है कर सर पर अधर असर गर यनुसर कर बर सर दर मैं करें अरी हर सुन अपर अपर अतियन करें नटवर मन हर भैर बने मन हर मतक लटक कट निकट सिर सवर नमे गडर नवट परण गरण फड़ गोंगर रंगवर सुनर श्याम्र मेरे जीजी रंगवर सुनर श्याम्र मेरे दोनों एक दुसरे के पर तूट पड़े गमासान युद्वा इत्यास की प्रधम गटना हिरन्यक्ष का प्रहार होते ही बगवान वरा के हांथ से गदा गिर गया बगवान हांथ से गदा गिरते ही हिरन्यक्ष का उच्छा पड़ गया बगवान विरन बगवान वरा के ओपर हिन्यक्ष तूट पड़ा और फिर से दोनों की बीच दो गमासान युदूब दोनों एक दूसरे के उपर हाथों से प्लडने लगे आज भगवान अपनी तिते लिला प्रसुट कर दो और उस रख्षा हिरन्याच ने अपने गमासान प्रहार कर रहे युद्ध करते करते बड़ा भगवान ने सोच लिया कि अभी इस रख्ष का वद्ध कर दूँगा और उसी समय रिशी मुणियों की रख्षा करने के लिए रिशी मुणियों की यग्जी की रख्षा करने के लिए आज भगवान वारा इरन्याज को पर तोट पड़े हैंकर युद्ध छुड़ा है जोना एक दुसरे पर पड़े हुए इरन्याज को मारने का निश्य भगवान ने कर लिया जिस समय भगवान ने इरन्याज को मारने का निश्य किया उसी समय अब सराओं का निर्थी बंध हो गया साथुआ के मन में आनंद होने लगी अशुरों के मन में छोब उत्वन होने लगा दीती के रिदय से दीती के स्टन से खुन चुने लगा और उसी समय बगवान वरा ने अपने दिप्र हात का समस्त देवी देता प्रकट हो गई और भगवान वरा की जह जयकार करने लगी बोलो यज्जवदी भगवान वरा ने वकेज़ए समस्त डेवी देवता भगवान वरा का सुती करने लगी बस्ति दशन शिकरेगर मीतम बलगना ससीनी कलंक कले वनी मरना केश वद्रीता शूकर रूपा जय जगदी शहरे जय जगदी शहरे जय जगदी शहरे ससीनी कलंक कले वनी मरना केश वद्रीता शूकर रूपा जय जगदी शहरे जय जगदी शहरे बटाओ आज बगद्वान विष्णू रिशी मुन्यों की बुजी हुई अगनी को प्रजुलित करने के लिए ब्रह्मा जी को सांती देने के लिए मनुष्य को उपत्ती करने के लिए और अपनी वसुंदरा पतिगी अपनी देवी को वसुंदरा का उधार करने के लिए वराह उतार भारन के लिए सब लोग जय जयकार की लिए केशव दूपा सुकर रूपा केशव दूपा शूकर रूपा जय जय गदीश हरे जय अतेश बद्रीता नरहरी रूपा जय जय गदीश हरे जय अतेश बद्रीता नरहरी रूपा जय जय गदीश हरे जय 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 गदीश हरे जय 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 गदीश हरे वक्तो आज भगवान के क्रिपा से और भागवत के माध्यम से बरादे का प्रकातिवा अब जय जय कार की लिए केश बद्रीता शूकर नरूपा जय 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 गदीश हरे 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 वक्तो इस प्रकार भगवान वरादे का प्रकठ आस भागवजी की माद्यम से महा रहो बोलि एक्यपती भगवान वरादेव की जय श्यलाब राप्द की जय तो इस प्रकार वराधे का प्राकट यह मात्मा विदुर जी ने श्रिमेत्रे मुनिके चर्णों में दिग्यासा करते हैं कि माराज है मैत्रे जी भगवान वराधिक प्रकट हुए प्रित्वी का उधार किया और मनु और शत्रूपा इस प्रित्वी पर आए मनु और शत्रूपा प्रित्वी पर गए और मनु और सत्रूपा से जो स्रिष्टी हुई तो मनुसिक स्रिष्टी हुई इस संसार में जितने भी मनुष्य हैं, ये सारे मनुष्य एक मात्र मनु माराज के वर्सस है, मनु से मनुष्य का जन्म हुआ, इसलिए तो कहते हैं मनुष्य, या संस्कृत में मानुस कहते हैं, ज़का आरत होता है जन्म, मनु से जन्म होने के कारण नाम मानुस कहा जाता है, कि पास संतानों में तीन कन्या और दो पुत्र हैं तिनगत क अंकती पछूती और देव्चुति दो उत्तान पाद और प्रियोगरत राजा उत्तान पाद जिसकी दो पत्नी सुनिती और सुनिदी के गर्भ में ध्रू का जन्म ध्रू माराज का कथा आप सब जानते हैं कि किश प्रकार भगवान की भक्ति के लिए ध्रू माराज पांच वर्स के आईू में जंगल में चले गए नारद मुनी की क्रिपा हुए और दुरु महाराज को पांच बरस में भगवान की प्राइब दुरु महाराज अपने स्तुति में कहते हैं कि प्रवु आपकी भक्ती जो है मादक है मादक मतलब नसीली नसा करते हैं इस दुनिया में लोग अन्य अन्य प्रकार के नसा करते हैं सराब का नसा फीम का नसा गांजा ड्रक्स लेकिन सबसे पावरफूल नसा क्या है मालूम है आपको सराब का नसा 1 से 2 गंटे रहती है ड्रक्स का नसा 1 दो दिन रहती है उसे पावरफुल चार दिन, पांच दिन, छे दिन, 7 दिन बस उतर जाती है नसा जब तक है, तब तक ही फिल होता है कि हम दुन्या के राजा है और भगवान की नसा एक बार किसी पे चड़ गई तो पूरे जीवन भर रहती है वो नसा और फिर ये तुच्छ नसा जो हम करते हैं ना पान, पुडिया, सिग्रेट, दारू, तंबा को सब खतम हो जाता है उस नसा के सामने इसकी कोई तुलना ही नहीं तो इस परकार धुरू माराज धुरू के पुत्रुए वद्सर और उनी की परंपरा में आगे राजा अंग का जन हुआ, राजा अंग से राजा वेन हुए और वेन से परवान पिठु का जन हुआ, जिन्होंने पिठ्वी का दोहन किया 99 अस्वमेक यग्य कर रहे, कर चुके थे सौवां अस्वमेक करने जा रहे थे, इंद्र की कुद्रिष्टी हुई इंद्र यग्य में विग्ण डालने के लिए आया इंद्र को ही बांद कर, मंदर से अभी मंद्रित करके हावन में डालने जा रहे थे भगवान प्रकट हो गए पिर तुम महाराज को रोप दिया कि तुम मुझे परशन करने के लिए यग्गी कर रहे हैं मैं तुम्हारे सामने इसी मनु महाराज जिनका नाम था इसी मनुमाराज के पुत्र जिनका नाम था प्रियवरत प्रियवरत के पुत्र हुए अगनिग्र अगनिग्र के पुत्र हुए नाभी नाभी की पत्नी मेरू देवी जिस ये भगवान रिशवदेव का प्राकट भगवान रिशवदेव की सो पुत्र जिन सो पुत्र में 81 कर्मकांडी ब्रामन, नो पुत्र नो नो दीपों के राजा, नो अन्य पुत्र नो योगिस्वर के रुप में विख्यात हुए, कवी, हरी, अंत्रिक्ष, प्रबुद्ध, पिपलायन, अविरहुत्र, धुमिल, चमस्वर, करभाजन्व, इस परकार 99 पु इसका नाम अपने राजा के नाम पर रख दिया, उस दिन से अजनाव वरस का नाम हो गया भारत, जिस भारत भूमी में हम रहते हैं, इस प्रकार से इस भूमी का इतिहास, तो इस प्रकार मनु महाराज के दो पुत्र, तीन कन्या, सरो पर था मनु महाराज के एक कन्या थी, जिनका नाम था देवुती देवुती का विवा कर्दम रिची से हुआ बड़ा सुन्दर कथाय वक्तो कि देवुती वरत लेके रखी थी कि मैं विवा करूंगा तो किसी कृष्ण भक्त से बगवान स्री कृष्ण के भक्ती में दिन रहते थी जन्म से भक्ती संसकार दिने हुए थी जब उनके पिता कोई बेटा तुम्हें क्या चाहिए क्योंकि उनकी पिता पूरे ब्रमान के राजा थे मनो मारस तब देवि देवुती करती कि पिदाजी एक ہी इच्छा है मैं जीवन भर कृष्णी की भक्ति करती है विवा की उम्र हो गए तब देवुती ने अपने पिदाजे एक ही निवेदन किया पिदाजी आपको दिन मेरा विवा करना हो तो मुझे कोई धनी पती के साथ जिवा नहीं करना मुझे धनी पती नहीं चाहिए मुझे सुन्दर पती नहीं चाहिए मुझे बस मेरी एक ही इचा है कि मेरा होने वाला पती क्रिश्न का परम सुद्ध भक्त ऐसा ही हुआ और इधर दुस्ती और ब्रमाजी से करदम रिसी का जन्म हुआ अभी आपने थोड़ दिर पहले सुना करदम रिसी का प्राकट हुआ ब्रमाजी ने अपने पुत्र करदम रिसी को आदेश दिया कि तुम जाओ और रिवा करो संतान उपत्ति करो तब कर्दम रिसी ने कहा आज बिना कुछ कहे हुए तो तपरश्या के चली चले ने पिता ने आदेश दिया कि तुम जाओ विवा करो और संतान उत्पतिका कर्दम रिसी आज के फुत्रों की तरह नहीं कि गए सिदे किसी भी लड़की को उठाके लिते आए गरब मा produit तुमारी गौँ ऐसा नहीं कि कर्दम रिसी टपरश्या करनेगे एक हजार वर्ष तक टपरश्या भगवान विश्णु प्रकट हो गए और करदम रिशी को देख कर उन्हें इतना प्रेम मम्ता उत्पन हुआ कि उनकी आँखों से अस्नु की धारा बन गए और उस धारा से पूरा एक शरोवर बन गया जिसका नाव हो बिंदु शरोवर करदम रिशी भगवान का दर्शन हुआ भगवान ने कहा बताओ क्या शिए करदम रिशी ने कहा पिता की आग्या है विवा करो पिता कि आग्या ठुकरा नहीं सकता इसलिए मेरा विवा हो इसमें कोई तकलिफ नहीं प्रंदु प्रवु आपके चरणों में एक ही प्रार्थना है मेरा हो विवा हो तो एक ऐसी भक्तिक अन्या के साथ हो जिससे मेरा बजन साधन अच्छे से जल सके मेरे पज़न बड़ती में स्योग कर से पगवान विसनुने का ऐसा ही होगा वोले आज से ठीक तीन दिन के बाद ब्रमांड के स्वामी ब्रमांड के राजा मनु महराज तुम्हारे पास आएंगे और अपनी पुत्री का हाँ तुम्हारे ना बगवान एक करके चले गए कि आज से तीन दिन बाद मारा अजमनु अपनी पुत्री का हिवाद तुम्हारे साथ करेंगे और जैसा बगवान ने का वैसा ही हुआ बर तो करदम रिस्टी बिंदु सरुवर के तड़ पर कुटिया बनाके रहते थे तीन दिन के बाद स्रिष्टी के चक्रवती सम्राक अपने बेटी को रद पर लाए और करदम रिस्टी कुट्चे बेचे गए यह नहीं देखा कि तुम्हारे पार कितनी गाडिया है बैंक बैलेंस कितना है तुम्हारा मेरी बेटी का क्या होगा है सोचा है कभी कुछ कुछ करा है यह जोपड़ी में रहता है तु मेरी बेटी किदर रहेगी मनुमाराज देखा भक्त है अधी भक्त है तो एक कुटिया में भी रहेगी तो मेरी बेटी सुखी रहेगी अभक्त है और हजारों के करोनों के महल में रहता है मर्सेडीज है बी-म-डबलू है अभक्त है फिर भी मेरी बेटी वां सुखी में ही रह सकते आज के पिता अपने पुत्री का भी वा है ठीक अपूजिट करते हैं क्या बैंक बैलेंस लाइफ इंसॉरेंस जॉब भग तो हो या ना इसने मतलब नहीं बहले हो नड़का दारू पीता हो सराफ पीता हूं गंजेडी हो चलेगा कैको ने को सादू मिल भी साद्व पुरुस तो टिलक लगाता है इस्से मेरी बेटी साधी करेगी व continuity ग में tillमे बात काू ना तो जोटिए कुर्दा वाले कर सकते ना और एक कुल्फेंट अउट वाले ले कर सकते अभी आप सुनेंगे वाले ये एक दुनिया पूरा पाप में हो गया था और उस दुनिया में अमेरिका में पूरा पश्चिम पाप चल रहा था और उन पापियों को हरे कृष्चन महा मंतर के उपर जुमा दिया किसने एक धोती वाले श्रीलप रौपाद ने अमेरिका में जाके चालिस रुपएले के अमेरिका गए और दोती पैन के गए एक चूटिया रखी और जुमा दी अमेरिका के लोगों के आज हम से ज्यादा बड़े भक्तियों यह भारत गुलाम था इस गुलाम को आजाद कराया किसने एक दोती वाले गांधी जीन कि दोती वाले सुक दे सकते हैं अपनी पत्नी को एक फुलपेंट सट वाले नहीं दे सकते हैं आपकी पति अपको पहेमόσ पहेम है एक साल दो बार हो भी बहात कच कच करके नहीं नहीं चलना है जी चलना है जी चलना वाला नहीं दे शकता और नीटों कभी आकर देखी हमारे जिन्दगी में कितना सुखी है भगवान की कृपा है भगवान की भक्ति कर रहे है उनका शुरी वागई अज पति पत्णी में कचकच चल रही है लड़ाई चल रहा है, चगडा चल रहा है अ sık भक्ति की जिंदगी में जाकर देखिये दोनों मिल के कृष्णे की सेवा चलने बिंदास जिंदगी चलते हैं अब देखिए आप एक दोती वाला क्या करता है एक दिलक वाला क्या करता है आप देखिए हम अपनी बेटी का भीवाई दोती दिलक वाले के साथ नहीं करना चाहते क्यों अरे बोल अरे कृष्णा अपृट जहाएं ऑपेटर आपनेगे हैं कि अब सोचते हैं यह क्या प्यादि कृति में कि हम सोचते हैं क्या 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 कर ले गांए बिल्कुल धीला है हैं कभी कुछ लोग सुचते हैं जब दोती कृता में एक ट्रेन या फिर फ्लाइट में जाते हैं तो सोचते हैं हमारे मतले हो जोचते नहीं है कि यह क्या है यह दोधी कुर्टा पेन के फ्लाइट में बैठा हुआ है बड़ा उसे हिंद रिष्टी सोचते हैं लेकिन बगत तो एक दोधी कुर्टा वाला जो कर सकता है ना एक फुल्पेंट स तो देव हुती का हांत करदम रिशी के हांत में देकर चले गए यह दोनों का विवा कर दिया वक्त विचार करो कि मनु महराज अपने बेटी का विवा हिंसी क्यों कर दो विवा हुआ विवा हुए कुछ दिन वीता और करदम रिशी को समाधी लग दे भगवान की समाधी में इस तो चुपी और देवुती परती दीन अपने परती की सेवा करने लगी और समाधी एक दो दिन की नहीं लगी कितने दिनों की लगी बारा वरसों की समाधी लग कर्दमरी से समाधी में बैठे हैं देवुती रोज उनकी सेवा करने लगी समाधी में बैठा है उसे कि क्या सेवा तब संद्गन कहते हैं पति धर्म कारे में लगा हो तो उसे डिश्टब ना करना ही सिवा है कि एट वैजी चलिए मैके चलते हैं समाधी में बती माई के लिए कि जाना है साधी के बाद वक्तों लोग घूमने जाते हैं कुलुमनाली गोवा हर जगा जाते हैं घूमने के लिए लेकिन करदम रिशी को समाधी लग गए और देखें इसी समाधी के कारण आगे चल कर इन्हें एक दिब पुत्र की प्राति होगी बारव अरसों के बाद जब करदम रिशी की आँखें खुली तो रिदे में बहुत कस्ट हुआ बहले जिस पत्नी का विवा करके मैं लाया था और जब विवा करके आई तो इतनी सुन्दर थी मेरी सेवा करकर के इनका सरीर सुख गया लेकिन करदम रिसी भी कम नहीं थे वक्तों करदम रिसी भी कम नहीं थे करदम रिसी ने अपने तप के बल में बिंदु सरोर में एक हजार दासियां उत्पन कर दिये और दासियों को उत्पन करके दासियों को उत्पन में करके रख देवुती की शेवा में लगा दिये एक हजार दासियां देवुती की शेवा करने लगी देवुती को तिलक किया गया हल्दी चंदन का लेप लगाया गया तूच से नहलाया गया और आज फिर से देवहुती के शरीर में वही सुन्दर बन गए प्रिकरदम रिशी ने सोचा कि मैं कृष्ण का भक्त हूँ और एक पती भी हूँ और पती का करतब भी होता है कि एक पत्नी की इच्छा को पुर्ण करना ये भी भक्ती ही है आज के पतियों के लिए एक छोटा सा संदस पती लोग ज़्यादा यहां आते नहीं है माताजी लोग ज़्यादा आती है तो आप अपने पत्नी का ध्यान रखें ऐसा अकसर हमेशा नहीं होता कि सिर्क माताजी लोग ही गलत होते हैं कभी-कभी प्रवोजी पति लोग भी गलत होते हैं उनका ध्यान रखना चीए पत्नी को समान करना चीए आप उन्हें दुसरे के घर से लाए हैं लोग कभी-कभी लाकर उन्हें बिना पैसे की नौकरानी समझते द्रीवाला आ गया निर्दन ओगें देकिन ऐसा लिए अब के जादा कुछ ना कर सकों वह पत्नी का जिस भाव से उसके पत्नी उससी इज़्जत कर रहे हैं उसरे पह प्रूशान और कि साड़ी तु दिलाई सकते हैं डिलाना ही चीई गुमाने भी लेके जाना चीई समाज वाले इस्त्रियों के उपर दोशा रोपन करते और पुरुशों को भी ज्यान होना चाहिए कि हमारा जन्म भी एक इस्त्री से ही हुआ है लोग कहते हैं कि इस्त्री अपवित्र है यह नहीं करना चाहिए ओ नहीं करना चाहिए तुम जिस से प्रकट हुए हो इस तरी अपवितर है और तुम पवितर हो यह कैसी बात है बेख यह बहुत गलत बात आज किस्तसूर चाहते हैं कि मेरी बेटी जिस घर में जाए वहाँ पे रानी बन के रहे और मेरी बहुजो आए वो यहां दासी बन कर रहे यही मान्यता हो गई यह बहुत गलत था था बहुत बड़ा पाप है तो करदमरिशी इस बात को जानते थे कि पत्ती का क्या करत्त यह होता है एक भक्त वो जानता है कि उसका करत्त प्ये क्या है उसके पत्नी के पत्ती उसके बच्चों के प्रति करदम रिषी अपनी पत्नी को प्रशन करने के लिए सुक प्रदान करने के लिए करदम रिषी ने एक बहुत बड़े विमान तयार किया अपने भक्ती के बल पर उस विमान को चला दिया और सिर्फ एक सो दो सो फिट का नहीं एक सो दो सा सीट का नहीं करदम रिसी ने पूरे विमान एक महल जैसा बना दिया जिसमें अनेकों सरोवर थे अनेकों बगीचे थे और ये जो प्लाइड था ना कि डीजल पेट्रोल से नहीं ये मंत्र से उड़ने वाला था अपनी पत्नी को विमान में बिठाया पत्नी की इच्छा को पुर्ण करने के लिए स्टीदे अपने विमान को आकास के मार्ग में उपर उड़ाया और अपने पत्नी को लेकर स्वर्ग में गए इंद्र भी जिस स्थान पर परवेश नहीं कर सकता है ऐसे ऐसे अधफुत स्थान में ले कर गए विच्रन की दो दीन, पांच दिन, दस दिन, पंद्रा दिन देहुतीने का ये पति देव अब बहुत समय हो गया मुझे घर की यादान गर वापस ये होता है पत्नी का सुभाव लेकिन आज माई के गए तो दो दिन और रह लेते हैं गर की यादी नहीं आ रही है, ये भी गलत है तो ये भक्ती में नहीं होता है करदमरिशी वापस आए, करदमरिशी के द्वारा देहुती के गर्ब से नो कन्या का जन्म हुआ और एक दिन करदमरिशी के दिब्वी योग अपने भक्त पक्तनी के द्वारा देहुती से उस देहुती के रिदाई गर्ब से संतान के रूप में साक्षात भगवान, विश्णु, हरी, कपिल देव के रूप में सरुपती है बोलिये कपिल देव भगवाने की जै जिसके जीवन में, जिसके गिरिष्टिती में भगवान की भक्ती होती है आपस में प्रेम होता है, किस-किस नहीं होता है, जगडा नहीं होता है वहाँ कुपुत्र पैदा नहीं होता वहाँ भगवान का भक्त और शुकुत्र पैदा होता है और पती पतनी एक दूसरे की इच्छा पुर्न करते हैं भक्ती करते हैं भक्ती होती है तब दोनों के मिलन से बगवान का या बगवान के सूत भक्त का ही जर्म होता है आज हम टीवी देखते हैं, गर्वोती है और माताय टीवी देखती है, बाद में पुत्र हुआ, तो पता चला किसी लड़की को भगा लिया, क्योंकि उसने लवी स्टोरी देखी थी, तो ऐसा ही करेगा, अधिक मार पीट वाला फिल्म देखी, गर्वोती उस्टिती में तो क् हुआ, बच्चे लड़ाई जगडा करेंगे, पिर बोलेंगे पता नहीं इसको ऐसे संसकार कहां से मिल रहे हैं, ये गर्व में सीखा है, गर्व में जो एक व्यक्ति को जो संसकार मिल सकता है, वो बाहर नहीं मिल सकता है, परलाद महाराज करते हैं अपने सुद्धी में, आ आप में, मेरा उम्र भी हो चुकी है, और तुम भी बड़े हो चुके है, मैं चाहता हूं, मैं वानप्रस्त आश्रम सिकार करूं, परतेक पुरूस को चाहिए कि हो, एक कावन वर्स होते हुए, एक वन, मतलब एक वन में चले जाने हैं, आज तो वन की स्थिती कुछ ऐसी है तो वन में ना जाके हम, वरिंदावन में चले जाएं, माया पुर चले जाएं, अन्यम निधामर में माश करना चीए, आसक्ती को छोड़ देना चीए, चौथा पन जब जीवन का जाता है, तब वन में प्रवेज कर लेना चीए, घर में रहेंगे, आसक्ती बढ़ेगी, और मरते समय अदी आ सकती हो गई है मरते समय जैसे सिती जैसा मन अगला जन्म भी बस्ता है हो कहते हैं मरना भला विदेश में जहान आपना कोई माती खाए जनावरा महा मात्सव होई अज क्या हो रहा है मरने वाले है तो एक काम करो इसकी बेटी को बुलाते हैं बेटी आ गई और तुम्हारा बेटा ने आया नाती को बुला दे नाती को बुला दे तुम्हारी पत्नी ने आई उसकी पत्नी को बुला दिये इधर पोते बेट बेटा बेटी नाती पोता सब खड़े हैं और ये दम तोड़ रहा है उसको देखते हुए अगला जर्म उसके गर में ओने वाला है उने इसलिए कहते है कि आसकती छोड़ने चीए लेकिन यह आसकती छोड़ना इतना आसाल ने तो एक दिन की बात देव होती बगवान कबिल बड़े हुए एक दिन की बात मादा देव होती दोनों हाथ जोड़कर अपने पुत्र के पास आई परन्तु इस बाद देवती ने कहा बार बार कह देती बेटा खाना खालो पानी पीलो सोजाओ लेकिन इस बार देवती दोनों हाथ जोड़कर अपने पुत्र के पास आई और कहती प्रवू आज आज आप मेरे पुत्र नहीं हो आज आप मेरे गुरु हो और आप मेरे गुरु बनकर आज मुझे मोक्च पराप्ती करने वाली क्यान पराप्त करो इस संसार के से बंदन से कैसे मुक्त हो जाकते हैं क्या करना चाहिए तब भगवान कपील देव ने जो संदेश दिया, और अध्बूत उपदेश च्विज़ गवगान姐व अपनी माता को ही नहीं, अपनी माता को अध्यम बना करके, हम सबको कहते हैं, क्या? प्रशंगम अजरं पाशं आत्मनां कवियो विधू सहेवसादु शोकृतु मौच्छद्वारं अपावृतं। हिमाता सर्व पर्थम केते प्रसंगम अजरं पासं। इस संसार में हम सब लोग पाशं बन ही हुए। एक नहीं अनेकु बंधन है हमपर। आत्मा के ओपर मन का बंधन। बुद्धी का बंधन। आंकार का बंधन। पंच माभूद से बने वे इस दे का बंधन। जन मिर्तियों जराव्याधी का बंधन। रोग का बंधन। काम क्रोध लोब मुव मद मद माशरी का बंधन। पिता का बंदन, पुत्र का बंदन, पत्नी का बंदन, समाज का बंदन, देश का बंदन, अनेकों बंदन, हम तो कहते हैं बड़े स्वाभिमान से हम स्वतंत्र हैं, लेकिन क्या हम स्वतंत्र हैं, आप देखी इतना बंदन है हमारे जोन, फिर हम क्या स्वतंत्र हैं, और ये ब प्रशंग मजरम पासम प्रशंगम का अर्थुता है आसकती संसार की जड़ वस्तु में जो हमारी आसकती हो चुकी है वही हमारे बंदन का कारण है वास्तों में इस जगत में असकत वस्तु में जो आसकती है ना जिनका नास निशित है ऐसे वस्तु में जो हमारी आसकती है ये गाड़ी ये बंगला इन सारी वस्तु में जो हमारी आसकती है ना यही हमारे दुख का कारण है अमारे इत्यास में एक बहुत बड़े राजा हुए जिसका नाम था राजा भरत हरी राजा हरी ने विराग्य सत्क में एक अदवुच लोग दिया बोगान भोगता वेभो भोगता तपसान तपता वेभो तपता बोले मैं मेरे जीवन का अनुभाव आपको बताओं इस संस में हम लोग सोचते हैं कि हम भोगों को भोग रहे हैं ऐसा लगता है कि हम भोगों को भोग रहे हैं लेकिन वास्त्रीक्ता यह है कि हम भोगों को नहीं भोग रहे हैं भोग हमें भोग रहे हैं हम सोचते हैं कि हम सराब पी रहे हैं लेकिन सराब को हम नहीं पी रहे हैं सराब हमको पी रहा है हम सोचते हैं कि हम अफीम खा रहे हैं लेकिन हम अफीम को नहीं बगतो अफीम हमको खा रहे हैं लेकिन आज के लोग ही नहीं समझ रहे हैं क्यों क्योंकि इस वस्तु में आसक्त है जब तक इस आसक्ती से मुक्त नहीं होगा तब तक ये विवेक और ज्ञान उत्पन नहीं अता सरवपरतम इस वस्तु की आसक्ती से मुक्त होना बोले आसक्ती से मुक्त कैसे हो पाएंगे अब हम बोल दिये कि हमारा मोह जो है हमारे गाली से हट गया तो ये मोह हटेगा नहीं हटेगा तो भगवान कपिल देवी एक बहुत सुन्दर उपाय बता रहे क्या बोले प्रशंगम अजरंपासम ये आसकती जो है हमारे लिए बहुत बड़ा कड़ा बंदन है और उससे यदि मुक्त होना है तो उपाय कहते हैं शएव वही आसकती शादु शोक्रितु आसकती को नहीं छोड़ना है लेकिन आज हमारी आसकती पत्नी में, बच्चों में, घर में, गारी में, पैसे में यह जो आसकती हमारी लगी हुई है वहां से आसकती को हटा कर क्या करना है सादुों में लगा देना है सादु कर मुक्च द्वारा इस सादु क्या है? मुक्च के द्वार है सहेव सादुों किर्टो मुक्च द्वारम अपावृतम साधों से संतों से आसकती करने से मोक्च के द्वार फुल जाते हैं आसकती करो लेकिन सत्संग से भगवान से अधी हम भगवान से आसकती करेंगे खुद खुद इधर की जो हमारी आसकती है ओ धिरे धिरे चुप जाए तब देवी देवगुती बहुत सुनर बात करती है ठीक है मुझे ये बात समझ आ रही है कि साधूं का संग करूंगी लेकिन इस संसार में कौन साधू है कैसे कौन ठग है ये कैसी पता लगा सकते है ये बात हमारे लिए बड़ा उप्योगी है क्योंकि आजकर साधू के वेश में ठग गुमते रहते है साधू को पचानना बहुत मुश्किल है क्योंकि लोग साधू का भेश पहन लेते हैं लेकिन भगवान कपिल दियों ने कहा साधू वेश धरी साधू न होई कोई भी सैफरोन गेरुआ पहली में से साधू नहीं होता साधू बना जाता है गुणों से साधू का गुण होना चीए तब उसे साधू कहते है बगवान कपिल देव कहते है जिस वेक्ति में साधू के गुण होते है वह सच्छा साधू है और उसी की संगती करने चाहिए अन्य था केवल बनावती साध्वों के संगती मेही होनी चाहिए तब देवी देवती ने कहा प्रूब बताए न साध्वों में कौन सी गुन होते हैं तब भगवान कपिल देव कहते हैं तितिक्छव कारुनी कशुरिद सर्वदेहिना अजाद सत्व शांत शादवा शादु भूशना साध्वों में क्या लक्षन होते हैं साध्वों में क्या गुन होते हैं तब भगवान कपिल देव कहते हैं साध्वों में सबसे बड़ा लक्षन है सहन सी साध्टिक्छन है जो सहन करे वह साथू थोड़ी थोड़ी बातों में क्रोध आजाए साथू नहीं है सहन सील होता है साथू क्या सहन करता है साथू प्रकृति में जो परीवरतन है सहन करे जो ठंड को सहन करे फोले इसका आरति क्या है वो हम रोज सुबह ब्रह्म मुहर्त में उट जाएं जग जाएं भगवान की आरती पुजा करें ये है सादो ठंड को सेन करें ठंड में भी उठके सबेरे शबेरे शनान करके जो भगवान के मंदिर में आ जाए ओ है शादो भगवान की जगने से पहले भगवान की मंदिर के पास पहुंच जाए ओ है सादो थोड़ी सी ठंड बढ़ जाने में यहां खुद गुफा में घुश जाते हैं कहते हैं आस तो बहुत ठंड थी लेट हो गया ये सादो ठंडी को गर्मी को वर्सा को परिकृति का परिवर्तन को जो सहन करे और फिर भी भगवान के नियम में जो बाधाउत बनना करे ओ है सादो और इसी के साद संसार के लोग प्रसंसा करते हैं मान समान देते हैं उस मान समान को सहन कर लेना दूसरे की प्रसंसा को सुनकर अभी मानी नहो जाना ये है सादो इसके बाद बाद मान समान के साथ ही अपमान भी मिलता है जितना मान मिलता है उतना अपमान भी मिलता है जगत के अपमान को भी सह ले अपमान सते समय थोड़ा सा भी दुख ना हो उसे साधू कहा जाता है तंडी गर्मी वर्सा अपमान मान सब सहे ही साधू यहां तक कि धर्म का पालन करने के लिए कोई अत्या चार भी सहले ही उसे कहते हैं सत्व वक्त तो आज जादा नहीं आज से कुछ 500 साल पहले एक साधू हो गये जिनका नाम था संत हरिदास इनका जिन एक मुशलमान कुल में हुआ था संत हरिदास कौन थे मुशलमान थे परन तो कृष्ण के भक्त थे हमारे भारत में ऐसे ऐसे मुसलमान साधू हो गए जो कृष्ण की भक्ती करने के लिए अपने आपको बलेवान देती रस खान, खान खान, स्वामी हरिदास और ये पस्चिम बंगाल के संत हरिदास जिनकी चरन धूली मिल जाए तो हमारा जीवन पवत्र हो जाए जन्म से मुसलमान थे कृष्ण की भक्ती करते थे दिन भर नाम जब उनका नाम था नियम था तीन लाख बार भगवान का नाम जब करेंगे तब सुएंगे और तीन लाख बार भगवान का नाम जब करने में तैईस घंटा लगता है 23 हावर्स तैईस घंटा जब करते थे ये घंटा में असनान ध्यान पूजन और सो जाते थे वह ये गंटा ये इस जचा साथ है जहां जाते वहां भगवान का महामंत्र सुनाते किर्टन पवित्र सुनते इनको सुन सुन कर लाखो मुस्लिम हिंदू सब भगवान के भगतों वहां के राजा को एक पंडित ने सिकायत कि देखो ये ऐसे ऐसे कर रहा है राजा जो थे मुस्लिम थे उन्होंने कि उस हरिदास को उसकी तपश्या को भंग करने के लिए 22 बाजार में पिटने का आदिस दिया कोड़ी बरसाने का आदिस दिया मतलब 22 बाजार में जैसे देवगर ये बाजार है दुमका ये बाजार है मदोपूर ये बाजार है तो ऐसे 22 बाजारों में बोला इनको लेजा और कोड़े मारते रो कब तक कोड़े मारो जब तक की मुर्चित न हो जा 22 स्थानों पर ऐसे कोड़े मारे गए लेकिन फिर भी हरिदाज के मुख से हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे मंत्र निकलता रा यंत में हार कर उस जमिंदार ने एक वैश्या को उनके पास धेजा विजाओ और इसकी तपश्या भंग कर दो हीरा बाई हीरा बाई के नाम की वैश्या आई बहुत सुन्दर वेश्या आई पूरे सजदज कर आई ये तो जब करने में 23 घंटा जब करने का लिए सबेरा हुआ उठे बोले माते आपको कुछ चैये था शमा करना आज आज का जो है मैं वरत पूरा करके मैं आपको कल आपकी इच्छा पूरुन करोगी वैश्या गई दूसरे दिन आई हरिदास दिन भर रात भर हरिणाम जब करते रहे तीसरे दिन वैश्या आई तीसरे दिन आई सबेरे हरिदास का जब शूटा वैश्या चरणों में रगर गई माराज मैं आई थी आपकी तपश्या को भंग करने के लिए लेकिन आज आपने मेरे पाप को भंग कर दिया आपके मुक्षे हरिणाम सुनकर मेरी जो पाप थी वो भंगों के वो आई थी क्या हीरा बाई बनकर और जाई थी क्या गई क्या हरिणाम बाई बनकर ये है बगवान श्री कृष्णी की पक्ती में तागत तो इस परकार सादू उसे कहा जाता है जो सास्त्र के अनुसार अपना जीवन भी दाए सास्त्र में जो लिखा है उसे करे जो अपने जीवन में उतारे कर उसे करे जो सास्त्र के अनुसार अपने जीवन में दित करें जो लोगों को सास्त्र का उप्लिज दिले से तो इस प्रकार सादू की परिवासा सादू उसे कहते हैं जो भगवान की वक्ति करें और दूसरों को भी भगवान की वक्ति करां तो इस प्रकार देवी देवुति और कपिल देव का सनवाद सनवाद बहुत ही बड़ा है वक्तो बहुत बड़ा सनवाद है इस सनवाद के उपर एक भागवत सप्ता की जा सकती है लेकिन यह था मती यह था समय आज की सत्र को मियाविराद विराम देंगे कल सब समय से आईए आज पांच बजे से यहाँ भागवत चमाकी से किर्टन शुरू हो गया था थोड़ा सा फिलम हुआ लेकिन अब दो दिन की कथा बच्छी हुई है कल और पर सो तो थोड़ा हम लोग समय को जो है ज्यादा लेंगे क्योंकि 18 इसकंद पूरा करने हमें और अभी हम लोग तीसरे चोथे इसकंद में ही है तो थोड़ा समय आप लोग दीजिए आईए थोड़ा जल्दी आईए अब जितने जल्दी आएंगे कःटाउतना जल्दी प्रारम होगा आज की कःथा को हम या मिर्याम देंगे गरन्द राज शीमर भागवत महां पुरान की शाज शिशीराधा माधव की शिशी महा प्रवो की स्रीला प्रपाद की निताइकव फ्रिमानने हरी हरी तो आप सबों का बहुत-बहुत धन्यवाद, जो आप आ रहे हैं, अगली सिंदर प्रलाद महारास की कथा, आप लोग आए और प्रलाद महारास की कथा को सुने हिरणिया कष्कु का प्राकट्टे बहुत सुन्दर, और उसके अगले दिन, भगवान Šifir Krishna का जनमुच्व, क्या करेंगे बगवान के लिए हम क्या कर सकते बगवान के लिए बगवान के लिए कुछ भी नहीं कर सकते चुप हो गए है क्या कर सकते क्या कर सकते किर्टन करते और नाचेंगे भी तो किर्टन और जब नाचेंगे ना तभी भगवान प्रकट होंगे ने तो ने ना प्रकट हुए रहे थे ना तो नंदिग्राम में सब लोग भगवान के लिए कुछ प्रशाद लेकर आये थे भोग लेकर आये थे तो हम चाहिए कि हमें चाहिए कि हम अपने घर से अपने हाथों से प्यार से प्रेम से बना कर भगवान के लिए कुछ प्रशाद लेकर आये तो जिनसे जो संभव हो और एक बात ध्यान रखना चाहिए कि भगवान को बजारू अस्तु ज़्यादा नहीं पसंदे ठीक है अपने घर से, प्रेम से, भाव से यदि हम भगवान के लिए बना के लाते हैं न तो भगवान को बहुत पसंदे हो तो आप कुछ भी ला सकते ओ, खिचड़ी हो, बिर्यानी हो लेकिन सब सात्वी खोना चीए बिना लसन प्यास का तो आप जो लाएंगे उस दिन वही हम यहां भोग लगाएंगे और वही समस्तर भगतों में माटाज आएगा ओ, छपपन हो चपन टाइप का हो गया तो चपन भोग एक सो आठ हो गया तो एक सो आठ भोग हो जाएगा भगवान का, जितने लोग आते सब लोग कुछ ना कुछ भगवान के लिए कोई भुजिया, चटनी, जो भी मन करे, लेकिन सब सुद्ध लेके आएगे, अच्छे बरतन में ठीक है, जो आपको पसंद लगता है, वो हमें भगवान को खिलाना चीए हमें जो अच्छा लगता है, वो भगवान के लिए तो जो हमें अच्छा लगता है वो हम लेके आएगे ठीक है, तो लालकी तो ऐसे हम लोग करेंगे तो सजा दिया जाएगा बहुत सुंदर माहौल लगेगा नृत्य होगा और जब तक आप एक बात और में बताता हूं किलियर करदों में आपको जब तक आप नाचेंगे नहीं याद रखिए भगवान प्रकट नहीं होंगे क्योंकि जब देवताओं ने भगवान को प्रकट कराया था तो भोले नाथ कोई स्पेशल बुलाया था निरित्ति करने के लिए कि भोले नाथ आप आईए निरित्ति कीजिए तब भगवान प्रकट हो वेती है तो इसलिए लाज सरम का जो घुंगट ने घर पर रखिए आई पावन पुरान की आरतियती आरतियती पावन पुरान की आरतियती पावन पुरान की दार्मा भागते वेख्यान कान के दार्मा भागते वेख्यान कान के दार्मा भागते दार्मा भागते वेख्यान कान के दार्मा भागते दार्मा भागते वेख्यान कान के दार्मा भाग पुरान भागवत निर्मलमा सुख मुक विगलित निगम गल्प वलप दर्मान अंद सुधार समय फल लेला रतिरश रश निदान के लेला रतिरश रस निदान के लेला रतियती पावन पुरान के आद के लेला रतियती पावन पुरान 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 के लेला कलिमलमत निपिताब दिवारिनी जान्माम्रीत्युबय भवबय हारिनी सेवत सतत सकल शुककारिनी सूमह सदियरी छरित गान की आरतिय दिवावन पुरान की आए विशय विलाष्य विमोह विनाशिनि विमल विराग विवेक विनाशिनि वागवत चात्वराश प्रकाश नि परम जोथी परमात्म ग्यान की परम प्यारतियति पावन पुरान की परमान समुनि मन उलाशिनी रशिकरिदयरति राश विलाशिनी पुक्ति मुक्ति रति प्रेम सुदाशिनी प्यारतियति पावन पुरान की आरतियति पावन पुरान की आरे कृष्णा, आरे कृष्णा, खृष्णा, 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 Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram, Hare Hare और जित्ता हरे अटीना शित्ता हरे राम, हरे राम, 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 हरे अटे, खुम्ते हो, नाच्थे हो, अरिबो अरे राम अरे राम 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 अरे खिश्णा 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 ख किषना किषना हरे हरे रामा हरे रामा... आरे किरियो डांस करना है आरे क्रिष्चना क्रिष्णा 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 हरे हरे बड़रामा हरे राम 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 अहरे हरे आज आजो आजो हरे किष् 데ना हरे किष्णा खिश्णा हरे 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 रामा ने नामा रामा रामा हरे औरे रामा, औरे रामा, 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 औरे नामा, औरे रामा, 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 जया ना दा मादवरा दा मादवरा दे जया कुष्णा बलाराम जया गोरा निताय गोरा निताय जया गोरा निताय जया जया गोरा निताय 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 गोरा योग धर्मराज हरिनाम संकिर्तन की, गरंदराज श्रीमत भागवत मापुरान की, शुषिरादा मादव की, शुषिकृष्ण बलराम की, शुषिनर्सिम्दे भगवान की, शुषिजदन्यमा प्रवाद की, शुषिदा प्रवपाद की, निताई गोप्रिमानन्दे, हरे कृष्ण अरे कृष्ण अरे कृष्ण